नए वीडियोज देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें नए वीडियोज देखने के लिए वीडियोज देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें नए वीडियोज देखने के लिए वीडियोज देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें वीडियोज देखने के लिए वीडियोज देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें वीडियोज देखने के लिए वीडियोज देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें झाल झाल तर्ट जाल कि अग्षाथ कि अग्षाचात जोओख जयरा रेवार स्वाफ दिए अख। धाल मेरे अख। अपॉख अभी तेजा अग्षाच। नोबड़ इन एंग्षाच्छिश्द द्टूच्छ्छ। प्रें प्रेंग्षाचल प्रेंग्षाचल झाल थे hardest! और रहे जोगाउन, जुएंग जुएंगे जुएंगे जुएंगे. यह जैंग क्या में रूमिछ मैं अरिडिय। का हाच mem sever hall क्या दौम हम आस्पिटल में हां कॉंसी अस्पिटल में सिं जोंस नहीं होस्पिटल थी पीज्व पेर भी तोड़ गया। सिर्फ जबान छोड़कर बागी सब कुछ तोड़ दिया रहे। तो फिर उसी जबान से बताओ विकी यह सब कैसे हुआ। मांट हट पर एक लड़की स्कींग कर रही थी। बाजू के होटल वाले ने उसे रेप करने की कोशिच की। और जब मैं भचाने गया तो आयाययययY क्या? कौन है वो? राजू. राजू? इंडिया ले? हाँ... इंडिया से यहाँ आके इंडियन्स का नाम खराब करते हैं। रोमा, डॉक्टर को बोल कर साइट वाला बिट खाली कराओ. क्या नाम बताया उसका? राच्चू राच्चू है मैं कवारा आ गया प्यार कमारा आ गया मैं कवारा आ गया प्यार कमारा आ गया हसीनों का दिवाना हूँ निगाहों का निशाना हूँ आसुमान से इस धर्ती पे एक सितारा आ गया हर मैं कमारा आ गया प्यार कमारा आ गया किसी ने कले से लगाया मुझे किसी ने लबापे सजाया मुझे किसी के खयालों में छाया रहा मैं दिल में किसी के समाया रहा मैं है जब इनों की गली में बन के आशिक चा गया हेए Prag मैं कमारा गया प्यार कमारा गया कोई हश के देखे तो मैं प्यार दो मुहबबत पे अपनी में चावार दो कोई चोरी चोरी मेरा नाम ले वहकने लगों तो कोई थाम ले मैं कवारी लड़कियों को छेड़ के तड़ पा गया है मैं कमारा आ गया प्यार कमारा आ गया हसीनों का दिवाना हूं निगाहों का निशाना हूं आसमान से इस धर्ती पे एक सितारा आ गया हैं को तरते एका गया गया इस वहकोएं येय! आवर्यों दड़ी जड़ी हुँ! हुँँ! म्युँ! म्युँ! राचु! राचु! सबु eer हो अए हो इसकते ठॉप भी! हो, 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 हो! हो, हो! याच याच हीाच ा Đi याच याच आप इंडिया से न्यूजिलेंड बरफ के थंड़े पानी में जान देने क्यों आई वहीं किसी नदी नाले में कूद कर जान दे देती किसी की चान लेने आई हूं अच्छा तो आप जान लेंगी वेरी गुड मैं सीरियस हो अच्छा वैसे आप किसी को नजर उठा कर देख ले तो ऐसे ही मर जाएगा देखो मजाक मत करो एक बर मेरे हट में तो आने दो हड़ी पसली तोड़ के रख दूगी उस इडियेट की वैसे इडियेट है कौन है कि इंडियन हम इंडियन हम रेस्टर अच्छा बेख लेकर चलो उसके पास छोड़ों की निम्हार उसने किया क्या है बहुती घिन्वनी हरकत किया बदा भी शरम आरी अच्छा बताते प्रव शरम आरी यह अपने मूँ से बतायागा उसने किया क्या है बल्के उसके लिए तो एक बैद भी भुप कर आए आयू म रोड नंबर कर दूंगे तुछ को अंगर देखो मैं कंफर्म करके आता हूं कि यही राजू है के नहीं चल्दी आना ओके बहुत डिस्परेट लग रही है कि गोपाल यह लड़की ने तिरसाथ को पतमेशी तो नहीं की सीधा सीधा बोलना तुने देख लिया है यार तेरे साथ मेशा ऐसा क्यों होता यार क्या मालूम यार जब भी लड़की पठाने कोशिश करता हूं सीधा चमार तपार और एक तू है तेरे आगे पीछे लड़ नहीं मस्त लग रिया पकड़ू क्या और भूख तूझा आकर पकड़ लेंगी मेरे दोस्त नहां कैसे बोल रहा हूं कैसे उम्ह उसे पता जल जाए कि तुछ गोपाल नहीं राजू है तो जाके बोलना मैं राजू हूँ लेके दुसको गल्दी से बोल मात दिना के तुछ इससे पता लग यह रूप्ध के बिचकर शुरी मेरे हाथ से बचके नहीं जा सकता ओशरी से गाम लेना खतरनाक लगता है और है यह रूपिल माल्य होatif अजय कर दूंगी दो मिनिट में तो मैं तो तुम ही राज हो और क्या मैं तुम तुम तुमें आमेर खाँ दिखा दे रहा हूँ सबस्कता कि तुम छे भुटू चे लंबे मुचा वाले विला टाल टाइप के आद में निकलोगे तुम्ते बड़े कमेडिन टाइप के आद में निकले तुम्हें मारने में मुझे कोई मिश्किल नहीं होगी तो तुम भी मेरी बॉड़ी और हाइट से दोखा खागी ना लेकिन मैणम तुम मुझे जानती नहीं मैं बहुत खतर ना कर नहीं उड़े हिंदोस्तां की पोलिस मिझे देश के कौने कोने में लिख मैं यहां के बसाऊ यह क्या हुआ ज्क वह गषा देख रहा हुं मैं लेकिन एक ब्लेप एक बिद्ध भाई साब आप एक हिंदुस्तानी होगे दीन को क्यों मार रहा है आखिर प्रोब्लम को अब पकड़ इस लड़की को ऐसे नहीं बाहूं मैं डाल से नहीं बाहु को एस नहीं बाहु डालके के मैं किसी लड़की को इस नहीं पख़़ लूगा मैं उस टाइप का तो फिर ऐसे समझो कि मैं ही वो लड़की हो जिससे तुम प्यार करते हो शादिक करने वाले और फिर जल्दी से पकड़ लो चाल अच्छा आने जो कसके अरे भाइसाब आप हम दोनों को इतना क्यों कसवा रहे हो मैं एक्सपेरिमेंट करना चाहरा हूं किस टाइप का मैं इसे नोरी यह भाई साब अधा भाग या अपने रेस्टॉर्ण में तो आएगा ही न यहीं बैटकर उसका इंतिजार करते है आरे लेकिन आप मुझे बता क्यों ने रहें कि आप राजु को मारना क्यों चाहती है भाई मिलेगा तो खुद ही बताएगा अपने मूं से ओके आप दो मिनट रुक है मैं पांच मिनन मैं आई आले बैक होके तो अगे प्लेश अगे अट प्लेश अप्लेश का इस ब्रदर आपको छुपने के लिए यह जगा मिली अरे उस्से बचने के लिए यहां कुछ निया से चाटा खाया हूं ने रेश्टॉर्म में जाएगा तो छुपने जुझा करेंगे और वह सामने हैね कर दो कर न अन्सा वे कर अदो यहीं कोन कर दॉस्थ सा द एक आले कुछ अम को िंस आपटर मोला क। यह कर सामया जई ऑद ए कर द दूने अन दूड़ाए अवह staan मैं टु नहीं है तुम तूम को मैं थूड़ी गूंद है हां तो हवा में मिलेगा जमीन में मिलेगा तुमकुँ मैने देखा उसको बगल में का है किदर राचू गम आपकर जम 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 आम कामन है जम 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 बभी मेरे प्यार वाला गुल खिला हसीन तुँ जवान में लोटाओं कुछ पेजान में कर शुरू करें चाहतों का सिलसला मन चला ओ मन चला ओ मन चला जा दिवाने यूना मेरा दिन चला मन चला ओ मन चला ओ मन चला जा दिवाने यूना मेरा दिन चला ना ऐसे मेरा नाम ने तू सबर से तकाम ने रहने दे अभी जरा जरा जबाज लाओ और मिला है और मिला है और मिला दिल ने मेरे प्यार वाला कुल खिला शोखिया तेरी आखों में मस्तिया तेरी सासों में खुश भूओं की रावानी है मेरे खाबों की रावानी है कैसा है अनौरी ये ना बात मेरी मौने दे बजी को संधे न दर्द मेरा जाने खुश में नहीं है हो गया है बागला और मिला है और मिला है और मिला है दिल मेरे प्यार वाला कुल खिला मंचला है मंचला है मंचला है जा दिवाने यून मेरा दिल जला कर दो कर दो खेरे क्यों मुझको ना हो में आओना तेरी बाँ में छोड़े मुझको जाना है तू तो पागन दीवाना है जाएगी कहा तो यूँ बेकरार करके देख तो दिवानी ते क्यों बार मुझक पर मरके लग जा तो गले से छोड़े वागे गिला मंचला हु मंचला हु मंचला हु मंचला जा दिवाने यूना मेरा दिल जला न ऐसे मेरा नामने तू सफर से तका मने देने दे अभी ज़रा ज़रा सपासिला और मेला है और मेला है और मेला दिल मेरी प्यार वाला कुल खेला हसीन तु जान मैं लुटाओं तुछ पे जान मैं चल शुरू करें ये जाहतों का सिल्सिला मंचला हु मंचला हु मंचला हु मंचला हु मंचला और मिला मंचला, मंचला, मंचला और मिला, और मिला, और मिला Good morning Good morning Morning, morning Aray, यह तो मेरे कपडों के तरह लग रहे हैं यह आपके कपडों के तरह नहीं है, यह आपके कपड़े हैं What? यह कैसे हो? रात को रात को हो यह से क्या हो? यही आरेश कफी के नशे में आपने नजाने क्या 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 मैंने आपने अपने कपड़े उतार कर फेक दी आपके सामने? नहीं, मैंने मुझ घुमा लिया था आप सच कह रहे हैं न? बिल्कुल लेकिन उसके बाद आपने मेरा लूंगी गुर्ता निकाल कर पहन लिया आपके सामने? नहीं, मैंने मुझ घुमा लिया था फिर तो ठीक है, वैसे तो मुझे कुछ याद नहीं लेकिन आप सच कह रहे हैं घुकिकला था आपर फिकर रहा है? मैं बहुत शरीफ आद्मी हूँ मैंना प्रतरले अपने आपको नहीं देखता तो आपको क्या देखता? वैसे उर्मीला तुम्हारी कमर पर जो तिल है वहो तुम्हारी होटो पर होता होता TOKYA होता 리 मिलकुल بالकुल पत्माशात put me मैं तु काव तॉ क्या हुआ our यावा और उर्मिला क्या हुआ और उर्मिला वोलोगे के जाए वियारस कॉन यह तो राजू है राजू कोप़ा। अरे सामने सातिया कर रहा था ईसा खीच के दिया है सुबह तक नहीं उठेगा राजु गोपाल कल सुबह तक तो क्या अब लगता है यह उम्र भर नहीं उठेगा मतलब मेरा मतलब लखे यह तो यह तो दुनिया से उड़ गया यह तो माल गया यह तो माल गया यह तो बहुत दोर से मारती है तू मर चुका है और तू लाज बन करना, तू मरेगा तब बदागी कि राजु के बढ़ी हूई है, चुल शल मर जा, मर जा, मर जा, मर जा यह तो सारी पंबिंग करके देख ली, लेकिन कुछ नी हो रहा है, कुछ नी हो रहा है के सच मुझ मर गया है? तू मैं तो पोलीस एगी? मुचे जयल लेकर जाएगी? लेकर लेकर जाएगी मुचे बचारीगी लटकाएगी मुझे बचाले जाएँ आप तो जानते है मैने असब को चानबुछके में किया आखे लएजू ने किया क्या था? हुआ बोटेसब बाद में बताऊँ कि अभी पहले बॉडी का कुछ केशे जए प्लीस डॉंट वरी नोबडी असीन दोबडी हैस जी लाज को लाज गाल रालेगा इलजाम उसके सपर चला जगा हम दोना बच आएँगे अरे, क्या बात कर रहे है दोस्ते मेरा वह। क्या? नहीं नी सुम्झे नी? अगर उसने लाज की मूंडी काट दी ना तो हम लोगुको मूंडी एक जगा पर ले जाने पड़ेगी और धड एक जगा पर ले ओने पड़ेगा ओके इसकी उगली तो मैं इसके तरफिक कर लेता हूँ यार तुम टेंशन मतलो चलो बढ़ जा बढ़ जाओ चलो इसे चुब चुब तुम पो ने बलाओ तुम पो ने बलाओ लॉछ भी कहा लेके आ हो ये क्या है इतना भी यह जंक याड है वो तो मुझे भी पता है लेकिन गाड़ी यहां क्यो रोकिए यहां पे लच्ड़ क्या करेंगे सीधी सी बात है यह पर गाड़ी स्क्रैप होती और उसे कमाड खाने में फिक दिया जाता है गाड़ी के साथ साथ लाश भी स्क्रैप में चली जाएगी और किसको कानो कान कपर तक नहीं होगी मैं कैता मैं तो बैट बाल रहा हूं तुमको यह इस वेरी गुड आईडिया मैं सिर्पसी को किस करू़गी जिसे में प perto जी से मैं धाल करोंगी जिसे में भाहता है गी कॉलकसी है500 ostrich कुछ सब्सक्राइब करने उपने नियुको पर यह है श्री नियुको में उन्होंने लाश को देखा नहीं है लाश को अरे हां और देखो ना मरा भी किना मासूम लग रहा है ऐसा लगना जैसे सो रहा है आप क्या करें? देखो, पुलीस में इसका चहरा बचान लिया है अब इस लाश को यहां पर ठिकाने लगाना ठीक नहीं हमने काम करते हैं इसको होटल ले जाते हैं और चैन से आराम से बैठकर चाय पीते वे सोचते हैं इस लाश को ठिकाने कालाएं ओके . ओके ओके कंधी लाश कहीती सौनव हाँ लिप्सिक कारो ओओ यह कब लगई ओओ ओओ thìो ऑओ nights इसहां किता है ऑइंजNewMM आख़़ो कोई नहीं बार राब्ड़ तक नहीं काटवो कारो Archadاش जल्दी जल्दी करो मैं मदद करो मैं मैं अकला ही ठीक हो आप में जितना कर दिया काफी है excuse me my room key please sure my room key yeah thank you something wrong he just got drunk don't worry he's not looking at you he's not staring at you don't worry अ को पाल यह लोश चो के कैसे सीधी बात है किसी भी लाश को छोड़ो है तो जुख जाएगी यह तो अच्छी लाश है कि लाश हो भी लाश जैसे नहीं दिखरी देखो यह तो कुछ पता है ने मुझे तो एक्सपेरियंस भी नहीं है और जुड़ से बाते मत करो फज़ मरने के बाद भी हमारे पिछ्छे पड़े हुए कभी कभी ऐसा हो क्या करए है क्यों मर्यों शुन लग जाएगा ना क्यों मारी हो उसको क्वो फो उभर क्यों आ questo लाश है लाश इसको एंजोय करो जी और शोनी देखा मैं काम करता हूं मैं इसको चश्मा बना देता हूं आई कॉन्टैक्ट तूर जाएगा यह यह वो शोनी देखा तुमने जी और रामसे की बिचल आरामसे देखो कैसे आरामसे पड़ा हुआ हाहा हाह मुझे लगता तुमको भूग लगी है मैं तुमारे लिए खाना लेका थाह यह लाश कमपनी देगी ना? डोंट वने, अल्दी बेस्ट, बाई अच्छा वेल मेडम, येस, खाना आगा है वाँ, थांक यू, अच्छा तुमने ये बता है लाउ, उफ़ाय कि राजु हो कि राजु ने किया था पहले खाना खात लो, बहुत बॉक लगे, ओक actual वाऊ, ये लाश का गए वाऊ, वाऊ, मैंने लाश को चुपा के रका है का, फ्रीज में, अरे मर गया मर गया वी तो पहले से मर रहे वापस को साफ भागए सब ना लेकिन बाहर निकालेंगे तो लाश में से बद्ट इसे रहेका तो फिस्ट में बद्ट आएगी ना है अगया है कै यह है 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 यह यह डैड़ यह इड़ोड़ी यह अभी तब कुलफी नहीं हुई यह इसका स्कूप है तुम्हे काम करो ना तुम्हे अगर खालागा तब तक में लाश को ठीकाने लगाता हूं ओकेई यादमी बड़ा अक्रूरा होगा कितना कड़ रहा है मरकी फी अब सीधो हो जाए यादमी फिरसाइए ओड़े नहीं तो मर जाएगा निकलते निकलते रहाएगा अब क्या कर रहा है तुछा कर रहा है पागल मरुवाएगा क्या पागल जड़क था है पागल पागलए क्या होँ नहीं है बड़ी बत्तमीज है आप खार है है हॉच्छ पर गूम्ते हाँ हॉच हॉच्छ हॉच को मेने सुना है अंदरा हो ने पर भूथ लोग घुमते कि अभूंते जूले कि मैने थो यह सुनाए कि हस्ते खेलते नाश्ते गाते और खाते भी है और ये वह अरे वह अडारे वह आज आज़ो हां अहिकर होगा अठीश्टार यह का रहा है कि पुछ तो वाग़ी डास कर रहा है मुझे तो लगता कि अभी खाना भी खाएगा देखो खाना खाना शीव कर दिया श्क्र दिया श्क्र दिया श्क्र पर विला यह राजू ने आखर किया क्या था यह तो फेर लाश बंग गया हाँ अंदेरा होते ही आत्मा आई उजाले में आत्मा चलीगी तुमें काम करूं तुम जल्ली से सोजाओ क्योंकि हमें पौँ फटते ही इस लाश को ठीकाने लगाना है वैसे उर्मिला राजू ने किया क्या था बूलना यार खाई पीछे की तरफ है ओके मैं लाश को ठीकाने लगाता हूं अच्छा मैं भी हादियो तुमारे साथ नहीं तुम नहीं तुम चुप यहीं पर पैठी दो यार तेंडी है चलो मैं भी तुम्हें हेल्प कर दी ओके हो तुम फिर्फे देगा इस लाश के तुम्हें ऐसे ऐसे ऐसी बांड बजयाओंगा आसी चली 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 चलीत चली चलीच7 Khujja ! चल , यह चीख कहा से आई इतनी उचाई से निखे है कि किल्यॉप लाश के चीख निकल जाती वैसे राजो ने किया किया था वैसे किया क्या था राजो … चलोँ चलोट जस निकल चलते इसके पहले कि या औक वह आजाए COME ON इसे थोभी थन्दी है अच्छा बचे एंक्स गोपाल इस सबने तुमने मेरी कितनी मदद किया है इसमें फैंक्यू की क्या बात है ये तो मेरा फर्स था लेकिन मैं सोच रहा हो कि कहा मैं न्यूजिलेंड पैसे खरमाने के लिए ठा है और इस मर्डर के चक्कर में पढ़ें लेकिन सुनु तुम इस म में न्यूजिलाइंड गई थी तो ऐसा हुआ था और कानून तो उमर देखकर सथा देता निया ना मैडम फिर भी पसकते और पक्कों फसेंगे देखना इंग गोपाल तो फिर जल्दी सोचो बास एकी तरकीव है क्या क्यों ना अलग अलग शादी करने के बजाए हम लोग आपस में शादी कर लें अपने बच्चों का फीचर बचाने के लिए तुम यह स्टोरी उनको सुनाओ कि नहीं और अपने सुहाग को बचाने के लिए तु हम लोग पकड़ी भी गए तो कम से कम साथ में अंदर जाएंगे ना पती-पतनी आपस में मिलकर है न तो फिर साफ-साफ क्यों नहीं कहते कि दो मुझसे शादी करना चाहते हूं देखो मैंना अपनी दिल की बात तो कह दी अब तुम बताओ कि तुम्हारी तरफ से क्या है हा याना वेल सोचना पड़ेगा सिर्फ 10 सेकंडे तुम्हार पास एंद ताइम स्टार्ट्स नाव जाजू तुख यारी निवाईना मेरे को मरने के लिए खाए में छोड़किया और खुद इस लड़की के पिछे भागया से दोस्ती के लियijnा मैंने क्या के जखा जिंता से मुड़्वा जा बन गया गूपास राजू बन गया कंग भूण इनव एंफ इनव इनव एनव ईतना बड़ा धोखा कर तुमने मेरे साथित किया तु दूर्छ जाना हूँ करे खाए मैं इसा क्या किया हूँ तुम्हे कितना अच्छा अतनी समझते थी मैं, तुम्हे तने गुरे हुए निकले मालगों में लेकिन मैंने किया क्या है तुम्हे सब बताऊंगे मैं, लेकिन तुम्हे मेरी साथ चलना होगा ठीके चलाओ ओके चुछ उसनेस I'm sorry, Gopal, मैं जो थंडी में छोड़ोगे आगे ताया I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm relaxed, I'm cool, yeah Relax, okay Ooh, no, no. Vicky Hi Yeah Vicky Vicky Marnegane! Marnegane! Marnegan! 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 Marnegane! Marnegan! Marnegan! क्या बोला दे इंको मैं तो इन जानता भी नहीं विकी बोल दे विकी मेरे होते हुए तुम्हें यहां किसी से डाने के ज़र दो आपके बोल क्या बोला दा वरना तुझे ऐसा तोड़ूगा कि दुनिया को भी डॉक्टर तुझे जोगने पारा इनोंने कुछ नहीं गया तो फेर किस ने गया था मैंने राजो राजो ना हिदा ना मोती, ना सोना चाहूरे मैं तो तेरे दिल का खेलोना चाहूरे ना चंजा ना सूरच, ना तारा चहुरे, तिरे जैसा लड़का का भाहु चहुरे ना हीदा ना मोति, ना सोना चहुरे, मैं तो तेरे दिल का खिलोना चहुरे हाई ना चंजा ना सूरच, ना तारा चहुरे, तिरे जैसा लड़का का भाहु चहुरे ये काले काले के सुप ये भूरी भूरी आँके दीवानी करती है दीवानी तेरी मोते, मैं तो तेरे महां मता हाँ चहुरे ना ही दा, ना मोती, ना सोना चहुरे मैं तो तेरे दिल का खिलोना चहुरे हरे जंदरा सूरच, ना तारा चहुरे अरे तेरे जैसा लड़का का भाहु चहुरे तेरे लिए है जाने रोला खुसी जबाने मेरी जिंजगानी देखोई तो निशानी मैं तो तेरे खाबो मैं खोना चाहूरे ना ही राना मोती ना सोना चाहूरे मताना वारप ना ही राना मोती ना सोना चाहूरे मैं तो तेरे दिल का खिलोना चाहूरे ना चिंत ना सूरन ना ताना चाहूरे सिल्वे जैसा लड़का कभाव चाहूरे कुछ बोलोगी भी ऐसी खड़ी राजू तुम इंडिया जा रहे हों नहीं मैं तो एरपोट पर घुमने के लिए आया हूं थोड़ी दिर में फ्लाइट उड़ेगी और उसके बाद समान लेका लोट चलेंगे क्यों को पाल गुसा क्यों कर रहे हो अच्छे इंडिया से वापस तो होगे ना नहीं इंडिया मेरी गल्फ्रेंट रहती है ना मैं उसे शादी करके वाईस अटल हो जाओंगा वांपे साने को मतलब ही ने बनता क्यों कुछ गुसा क्यों हो रहे हो राजू अरे यार कोई प इसकरने वाला होता है कि इसने में टेंशन वागे अनॉस्मेंट हो राज़ा वाईसाब आप सॉरी तुक्षणी बोल रहा है कंचा अरे जोना यार फ्लाइटे ट्रेंने जो चेंड रूख जाएगी तल जब दो जोब देना पड़ता है बदे माहा Oh! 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 I'm sorry ! I'll help you, yeah ? क्या हुआ पिताजी मुझे जान से मार देंगे एक काज का फ्रेम तूटने पाद गल जाने से पहले नाया फ्रेम खरीद लीजेगा ना आप आप तो रो रही है ये लीजे रुमाल आसु पोच लीजिये अब रुमाल पिछे आप जब है तोम करना यार मेंना मँआ पड़ सर मेरा कंदे पह रहां रोです मीं आपको बहुत किराब कर आऊंगा लगता है दूसरों कि आव्राइ के भुछनेगा बहुत शॉक हमें ओधना यार शहाँung… उन्चित! उन्चित! या, that's it! के लो लो न चाओड़ाव! न चाओड़ाव, के लो जो… वाइ में से वोमन, मैं? I love you more than I can say Yay! वाइदी भी यह गारड़न निया रिवलेट ट्रैक है उठिये यह पर ट्रेन आने वाली होगी ट्रेन का ही तो इंतजार कर दहीं हूँ तो प्लैट्वर में बैटके कीजे ना? यह आपकी जान चली जा सकती है मनना चाहती हूँ मैं वाट? पागल हो गई है आप अरे लोग दिल तूटने पर जान नहीं देते और आपने काज का फ्रेम तूटने पर जान देने जा रही है आप नहीं समझते बात फ्रेम की नहीं है ओके देन्यों मांस विपेशिक टिपिकल देशी प्रॉब्लम लेट में केस हाँ तुमने अपने घरवालों से काओगा कि तुम एक्जाम में कम सके में 80% मार्क लेकर आओगी और तुम हो गई फिल अब तुम सोच रहो कि मैं घरवालों को कैसे मुझ दिखाओं राइट नहीं नहीं तब तो तब तो यह डेफिनेटली प्यार का चक्कर है तुमने किसी लड़के से प्यार किया और उसने तुमें शर्मिला मुझे भूल जाओ जिंदगी में मैं तुमसे कभी नहीं मिल पाऊंगा और नहीं तुम मुझसे मिलने की कभी कोशिश करना अजे तो इश्क में फेल हो गई है अरे जिस लड़के मैं तुमसे फेस टू फेस बात करने की तागत नहीं है जिसने कागस के टुकड़े पर यह लिग कर भेज़ दिया तुम उसके लिए जान देने जारी हो कुछ दिनों में उन्हें पता लगना ही है कैसे मैं मा बनने वाली हूं देखो कसूर तो उसका है जो तुमें धूका देकर चला गया मगर उसकी गलती के सजा तुम उस मासुम को क्यों देना चाहती है जो तुमारे पेट में पल रहा तो आप ही बताये मैं क्या करो तुम जाकर अपने माबाब से सच सच बताओ ना वो तुमारे लिए कोई ना जानते उनका गुस्ता बहुत तेज है उन्हें अपनी इज़त अपनी जान से भी ज्यादा बढ़कर है वह पहले मुझे मार देंगे फिर अपने आपको उनहीं के डर से हम लोगोंने मंदिर में जाकर शादी कर ले थी के Egypt कोई रास्ता है कि तुम किसी को छुटा पति बनाकर अपने घर ले-जा वो कुछ दिनों के लिए तुम मेरे घर में रहे और बाद में ठोटकर भागजाए सभी उसी को भला बुरा करेगा क्या तुम करोगे मैं ओके लेट्स गो यह जो आप खेट देख रहे हैं यह सब हमारे हैं घर में मां हैं दादा जी हैं तादी हैं सब अच्छे हैं पिता जी भी बहुत अच्छे हैं पस सिर्फ उनका गुस्सा थोड़ा तेज है आपने बताया नहीं आपके गावा में अभी भी डाकू है आपना डाकू भाई साब यह चंबल छोड़कर हमें अपने चुंगल में भसाने के लिए क्यों आगे भाई हमारे ठाकूर साब को ठाकू बोलता है ओके यह ठाकूर साब है शिकार करने निकले मापकी जगा ठाकूर साब वो दिन फाक्ता हो गए जब बेजुमान जानुरों का शिकार हुआ करता था अगर चिड़े भी मारीन आपने तो मैं आपके खिलाफ कंप्लेंट कर दूंगा अंदर हो जाएंगे आप राजु यह क्या कर रहे हो वाट किनी डू हाँ जारा से जारा क्या है तुम्हें गोले बार हो गए कमान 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 राजु यह मेरे पिताजी है ओके और राइट डैडी मेरे अच्छे डैडी बेर जुबान जानुरों का शिकार मत कीजिए उससे आ जिरिमान विश्वनात परताब संगेक उमा बेवेक मां आएए आएए देखिए आपकी लाडली क्या तोफाले कराई है क्या वात है क्या हुआ बेटा आपकी बेटी ने बिना माचिस की तीली जलाए हमारे खांदान की इज़त को आग लगा दी ऐसा क्या किया है इस यह इशारे क्या कर रहा है सीधा कड़ा रहा है आप आखें फाड़ फाड़ कर क्या देख रहे हैं आशीरवात नहीं दीजेगा पेटी तुने शादी कर ली और हमको कब यह लटका कौन है यह तो यहीं बताएगा क्यों मैं कौन है तो नाम क्या है तेरा जी राजू खुमार हो कहीं के फिर्टिय सीधकर क्या करते हो जी मैं फास्ट वुट चलाता हूं बड़ा पाओ का वार्द solution तो बजिया तलते होगे इडली संबर बेचते होगे मैं यू बदलने से हैसियत नहीं बिदलती एरियर सको भी तो कुछ बोलने देना इसी हैसियत क्या है मरे साबने की मैंनी सोचा था बेटी पाड लिककर ढिगरी लेकर आएगी लेकिन ये लेकर आयी है तो क्या inad राकिया मैं आप क्यों चुप क्ठड़े है आप क्यों नहीं बोलते के जो तो इसे किया है वो गलत किया है कि नहीं हम गलत तो किया है लेकिन अब बीटी ने उसको पती मान लिया तो तु भी मान ले ना आप इसे शर्मीला का पती मानिये लेकिन मैं इसे अपना दमाद कभी नहीं मानूगा तू डर्मत में हूँ मत रो बेटी तू तो जानती है तेरा बाप कितना घुज्से वाला और जिद्धी है उसके सामने मेरी तो क्या उसके बाप की भी हमत नहीं होती है बोलने की मैं उनकी बेटी हूँ उन्हें जो कुछ भी कहना था मुझे कहते लेकिन राजुक को इस तरह से में इस्थ नहीं करना चाहिए था बेटा उनका घुस्सा भी जायज है बेटी के पैदा होने पर मा को जितनी खुशी होती है उससे कई ज्यादा खुशी बाप को होती है उसको विदा करके यह हक तो तुने उनका चीन दिया ना तो थोड़े से नाराज होंगी है चल खाना लग गया है जा कि राजु को बुलाओ हम जाड़े बेटे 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 आज मैं सुबा टेहनने के लिए बार निकला था तो गांवाने ने का कि ठगुर साब सुनाया आपकी पोदी की शादी हो गई मैंने का भई लड़का लड़की साथ में कॉलेज में पढ़ते थे दुनों में प्यार हुआ फिर शादी कर ली इसकी आवकाद कॉलेज में पढ़ने की नहीं कंटिरिंग चलाने की है शर्मिला बेटी तुम एक बार अपने दादा जी को बता दो कि तुम्हारी शादी कैसे हुई थी नहीं तो रोज एक नहीं कहानी सुना सुना कर लोगों को परिशान कर देंगे बेटा तुम ही बताओ तुमने शर्मिला को पहली बार कहा देखा था जब यह ट्रैक पे थी उनका मडलब है के मैं रस्ती कुद रही थी यह यतॉन पहली बार कहा दूरक शचीन कालिष में देखा ज़रूरी नहीं कभ मिले थे मैं पहल्यत है अऐ याँ चौन अब दिम दिम सग ओरईठिक सफ यह का बार-बार इंट्रव्यू ले रहे हैं इनका कई भी मिले होंगे इसके हमारी पोती से शादी हुए हमें तो पता है मगर इसके भी तो माबाप का पता चलना चाहिए कि जी मेरे माबाप नहीं है कि कहां बड़े हुए अनाथाश्रम में सुना सुना आपने यह है इसकी असलियत इसकी जिन्दगी अनाथाश्रम में शुरू हुई और भजिया तलते हुए कैंटीन में खत्म हो जाईगी कि इतनी शान से आप अपने खांदान का 400 साल का इतिहास बताते रहे हैं कि आपके पिता जी ने कॉलेज बनवाया दादा ने हस्पताल बनवाया दादा के दादा जमीदार थे उन्होंने पांच नहरे 20 कुए बनवाए अब यह आये हैं इन्होंने कैंटीन बनाई है क्या सो बुजा सकता और कोवा कितना ही छोड़ा क्यों नहों प्यास बजाने के लिए खुए के पानी की जरूरत पड़ती है आपको मेरी वजह से काफी बेज़ती सेहनी पड़ रही है ना आओ बैटो तुसी आओ बढ़ों के डाटने से छोटों की बेज़ती नहीं होती है उनकी डाट में तो कहीं न कहीं प्यार छुपा होता है और तुम जरा सोचो भगवान के लिए कान ही देना था तो क्या उसके लिए कान काफी नहीं था उसने दो कान क्यों दिये एक कान से सुनके दूसरे कान से निकाल देने के लिए हाँ ज़रूरी बात हम दुनों की प्यार की कहान ही एक होनी चीए वरना पता चल तुम कुछ और बोल रही हो मैं कुछ और बोल तो तुम्हारे डैडी के दर से हम लोगों दोने ने मंतिर में शादी कर लिए ओके नाप कुल रिलाक्स हां बेटा दाजी आप बेटा मैं बलराज की गलती की माफी मागने आया हूं हमारे तो महमान को भी भगवान मांगते हैं उसने अपने दामात के साथ ऐसा बढ़ता हो कि पेटा में उसकी तरसे माफी मांगें आया है आया दादाजी में यसी कोई बात नहीं अच्चछ दादाजी एक बात बताई है आपके यह जो बेटे हैं मतब तेरा सब्सूर यह पिछली बर कबहसे दे पिछली बार कितने साल हो गया इस बात को तूझ याद है नहीं याद इनका क्या एक फिक्स एक्सप्रेशन हे गुश्जा अरे उसके बदले मैं हासता हूँ ना ये दो बिस्टर अलक्यों वो दरसल कहा है ना दर्जी कि जब मैं बिस्टर पर सोता हूं जोट बोल रहा है ना मुझसे जूट बोल रहा है कि दोनों में जगड़ा हो गया ना वह भी इसके बाप की वज़े से अरे कैसा सब्सक्राइब कि अपनी बेटी और दामाद की बीच में जगड़ा लगाता है उसको मैं नी छोड़ूँगा उसको आज ठीक करके रहां आज मैं उसको समझाओंगा कि वह मेरा बाप निए मैं उसका बाप हूँ देख दूआज आज मैं क्या करता हूं दादाजी बनाच कहा है तू जी कहिए वह बोल ये ना क्या बात है मैं तुझे गुड़नाइट कहना भूल गया था गुड़नाइट माँ दादी दादाजी डाडी ए शर्मीला शर्मीला डीडी आप अरे लक्ष्मी सब लोग कहा गये कोई नजरी नहीं आ रहे है शब लोग मंदिर गए हुए है मंदिर क्यों शर्मीला दीडी ने शादी कर ली न उनको और उनके पति को लेकर मंदिर गये शर्मीला ने शादी कर ले यह यह हमारे पुर्खों को बना हुआ हुआ मंदिर है जब भी हमारे आशादी होती है वर्वदू को यहीं दर्शन करने ले आते हैं नमस्कार था यह शर्मिला के पती राजू अच्छ पूजया शुरू करवाँ जी विल्कुल यह चली है उद दुनिया के रख्माले खलत जा रहा था अने उर्मिला तुकार आजी यह तुकार आई सब बताउंगी सब बताउंगी पहले बताओ शर्मिला जी जुकार आई वहाँ यह आप नंदी पर हात रख कर शुजी के दर्शन कीजिए 爱 कि दर्शन पीन सब झार्ड div दुकार आएł झाल जाए लग औहाँ तुकार यह़। हुआ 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 है भगवान के दर्शन हुए जी नहीं देवी के दर्शन हुए देवी के राजो बेटा यह शर्मिला की छोटी बहन है कोर्मिला और यह राजू शर्मिला का पती यानी तेरा जीजा नमस्ते ची चाची नम अरे क्या रहे हो नंदी को प्रडाब कर नंदी बचा लिजे नंदी बचा लिजे नंदी बचा लिजे नंदी अरे इंदर इंदर उगजा इंदर इसंट उट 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 गरादे न इस अपने अब ऊपने मैं यह फोड़े न किरा तुम्हें अपका कि आदे था इसपी इस है वह बल राज न बल राज उसकी छोटी बेटी उर्मिला नियूजिलिद्ट से वापस आ गई है तो मैं क्या करूं यह हुए तो क्या हुआ कब से कम उर्मिला के साथ तो हो सकती है नहीं डैड मेरी शार न companion की ओर हो गई मैं रिख्रित में शादी नहीं कॉर आप अब है कभी तो अकल का इस्तबाल किया कर आरे नहीं मतलब है हम्में मतलब है बल्राज की दवलत से समझा है जूदिस तयार हो जा मैं बल्राज से तेरे और उर्मिला की शादी की बात करता हूं जाए बहन के पट को जीजा जी कहेंगे न जीजा जीजा साली में क्या बात हो रही है आपको भी आभी आना था क्या मतलब नहीं मैं उसको परसनल बात कर रहा था नहीं अच्छा नहीं मैं उसे पूछ रहा था के तुम मुझे लड़का उड़का दिखाया तो मुझे बता हो वरना ऐसा नहीं हो कहीं मिरी थेरा प्रॉप्लम में आ जाओगी है वो जा रही है एक म नाश्टा कर लीजे जी चाची नहीं मुझे भूख नहीं है मैं जानती हूं इतने ताने सुनने के बाद कैसे भूख लग सकती है तुम हर बात को इतना सीरेसली क्यों ले लेती हो तुम ऐसा देखके तुम्हार डैड़ी भी चड़े वे रहते है तुम मुस्कराओगी तो क और मीरा ंतरराए तुम में जानने किसम अपनी जान मत देना कि मेरी बात सुन मत्या उै detto मैं अपनीं वेता है अ कर अ अ ओके मोगेए। तुम्हेह आप प्रजोन फिलिया उन मेला उन मेला उन मेला मेला। मैं मैं कॉकुष मारे थी! तुम्हारी जैसे आद्मने के लिए मैं अपनी जान आप दे दूँगी! तो फिर जीजाजी बोलके ने जीजान क्यों यू लेएं। क्या हुआ डाइडी वो जी जा जी फिसल गए जो इंसान दो कदम नहीं चल सकता मेरी बेटी ने उसके साथ जिंदगी फर चलने का फैसला किया है तेरी मर्दूआ मचर अरे कुछ लोग आये मैमान नाराज क्यों हो रहा है अरे मुबारखो बदाज जी मुबारखो आए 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 मबारखो जो अमने सुना क्या आपकी बड़ी बेटी की शादी हो गई तो सोचा आपको मुबारख बात दे आ हैं हो शादी कप ही पता ही नहीं चला है पता तों मैं भी नहीं चला है आज जमाना बहुत तेज हो गया है नहीं पियार हुआ कल शादी हो गय कहा पता है आपके दामार का रहा धर उन से दोमें लबाई यहीं है घल ja यह एब दामाद करतें क्या हैं वंचो बजिया हो थे have almost इन से मिलोसित बहुत बड़ी अस्ति हैं मनमुल की और यह उनकी बेटे बट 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 वैसे तो बल्राज जी की बड़ी बेटी से मेरे बेटे के बात पक्या हो गए थी लेकिन उसने तुम से शादी कर ली बैटे अब ठाकूर साब मेरी ख्वाहिश यह है कि उर्मिला के साथ मेरे बेटे की शादी हो जाए अब बल्र कीजे मुझे क्या इतराज हो सकता है क्यों कि श्रवाल आप्नी मटशिस शादी के शाITY करें है कि पूछ ना कब मों कोई खट्रा नहिए कुटें से यह अंद ये मेरा सब लगोर है आ ना तो दिखाने के लिए मुझ से पंगा लेने की कोशिश बद करता है मैं कोशिश नहीं कररा हूं मैं ले रहा हुआ, क्यों तो अपने आपको बहुत ताकाइट वर समझता है तो चल हो जाए दो दो हाथ एक से काम ले चलेगा तुझको तो मैं एक मीन इप्टा दूगा कम ओं इंदेर कम ओं इंदेर कम ओं कम ओं कम ओं हाथ भूआ चरा हाथ तुम के इसने मुझे घुशा वारा अंगल अवन दो-दो खेल रहे थे मैं ईयक हाथ क्याम रहा यह बच्चों के तरह हो रो जो बिए मुझे समझाओ क्या हुआ तू बता इसने बोला मुपर हाथ रखो मैने कहा सुस्मी मैने मुपर हाथ रखो अब बात समझ में आई अब तू हाथ रखेगा मेरा बेटा मारेगा ठीक है दीवार का है नाने नाने तू चेरी पे हांथ रखेगा मेरा को के इसे केथे कम्प्रीट मैं कर दो अदर बच्चों से बड़े होने तक हम साथ खेले एक दृस्टे से हर बात शेयर की और इतनी बड़ी बात तुमने मुझे बताया कैसी नहीं मैंने सुचा जब तुम आ जाओगी तब बता दूंगी अच्छा ये बता तुम्हारे मुलाकात कहा हुई और प्यार कैसे हुआ इनके अनाताश्रों में हमारी मुलाकात हुई और मुलाकात प्यार में बदल गई फिर यह न्यूजिलन गए कुछ दिन पहले हैं लोटे हैं पिता जी के डर से हमने मंदिर में शादी कर ली चलो तुम जिससे प्यार करती हो वो तुमें मिल तो गया वरना आजकर लोग तो प्यार में थोका ही देते हैं क्या बाते हो रही है जी कुछ नहीं जहां तक मैं समझता हूं आप लोग मेरी बात कर रही थी हां यह मुझसे शिकायत कर रही थी कि मैंने हमारे बारे में इसे कुछ नहीं बताया अगर बता दिया होता तो हम दोनों को म शादी नहीं होने देते लेकिन न्यूजिलेंड में आपसे मिल तो लेती आपको समझ तो लेती आप तो जिंदेगी भरका साथ है समझती रहना और मिला ठीचा जी मेहन का मामला है इसलिए डर लगता है वैसे मैं कुछ ऐसे इंडियंस को भी जानती हूं जो यहां पर भी हम जिससे प्यार करते हैं उसका हाथ जिंदेगी पर कभी नहीं छोड़ते हैं आप देखते रहेएगा आपको तो पता चली जाएगा वो वो तो मुझे पता चली रहा है अब मैं चलती हूं दो प्यार करने वालों के बीश काफी तेर से दिवार बने हुए हूं कुट नाइ मैंने ठेकी किया ना कुछ ज्यादा तो नहीं बोला है अब तो उसे यकीन हो गया है कि हम दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं मुझे भी यकीन हो गया है अब कुछ नहीं हो सकता कहां सोई होगी कहां सोई होगी और मिला और मिला एव चोड़ी नहीं रहती झाल के वह भीन करन्भी हु जालedy कर मेलेगे को बलाओ है विख्ञा का टानी इव एली दे झे शे ले लाए ये ले बरस थुपी जे दूस कहा है यहाँ है और मिला कुछ मत काओ चुपचा भाराओ भाराओ तुपे बात करते है भाराओ आजा देखो कोई देखते है श्ष्ष् श्ष् कौन है यह क्या पत्तमीजी है यह देखिये जिसे आप दामाद-दामाद कहते है लोग रैनी के चकर में lazy क्या बात करता है यह भी चरह होश में नहीं है नीद में चल रहा है यह there खोश में गिरता है गेर जाय गौू हुरमिला हुरमिला मेरी बासुनो ओमए गॉद्छ जुछ अबी उरमिला हुरमिला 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 means तो बासुनो मेरी जाब की चलो मान बीजया अपहाल जिया का जान बीजया अरे मेरी जम्मक छलो मान भिजा, अब हाल जिया का जान भिजा तिकरार कर मुझे प्यार कर मन कैना मेरा चल मेरा पीछा छोड़ भीदे, ये जूता रिष्था तोड़ भीदे चल मेरा पीछा छोड़ भीदे, ये जूता रिष्था तोड़ भीदे इक रार कल ना प्रार कल, मार गईना मिला तरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुरुर तुझे छेड़ने में आता है मुझे बड़ा ही मजा मजा ये कहीं बनना जाए राजा तुमारी सजा चुमातट मतट कर चलना अब ऐसे रंग मदलना ना हाथ तेरे आओंगी मुझे देख कैसे खलना इस रंग से इस रूप से तुने लूटा मुझे तररम, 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 पूर्णा बूर्णे करोंगे अर्साहार हाहा, सारी मरना भूलेगा मैं करूँगी असाहा मेरा ये दिल कहता है, मैं छूलू गुला देगा अखुल करूँगी तेरी पत्ती, ना दिखा प्यार की पत्ती तकरार करें क्यूं ऐसे, चल कर दे मुझसे पत्ती चादूल जाना वाजम, यू नमाद बनो नो तड़नम तड़नम, दार्रा तड़नम, तड़नम मेरी छमक झेलो मानबीजस ऑ भौहाल जिया का जानबीजस तकरार कर मुझे प्यार कर, मानक्यणा मेरा तारी रंब ना तारी रंब ना था-ड़न तारा था-धा-ड़न तड़नाच अ उर्मिला उर्मिला मेरी बाद तो सुनो और मेरी बाद सुनो तारे तुम्हारे विले सिकवे दूर हो जाएंगे हो उठो थोड़ा मेरा किसी लियुट उर्मिला में तुमारा था तुमारा हूँ और तुमारी रहूंगा तुमको घ्लत चामी हो गई और कुछanki ऐसे। अगर कही हमारे बारे में शर्मिला को पता चला कितने तकलिफ होगे उसे इसलिए मैं इसलिए मैं शादी करके इस घर से जा रही हूं उर्मिला मेरी बात तो सुनो अरे उर्मिला मैं शर्मिला का पती नहीं हूं शर्मिला से मेरा कोई रिष्टा नहीं है अगर तू शर्मिला क तु रॉमिला से प्यार करता है और शरमिला का पती बन के घर में आ गया है जो रॉमिला का दिल टूट गया है यह दो बटी प्रॉबलम मैं कुछ नहीं कर सकता आपके लिए जी आप घर के बड़ है अगर आपने बेटे को समझाए तो आपकी बात नहीं मानेगे मैं समझाओं पिटवैगा कैं मुझको आरे नहीं बबार दादा जी आप अपने बेटे से ड़ते हैं मैं उससे नहीं ड़ते हैं बड़ी बंदू को उससे डर लगता है मेरा बड़ी शरम की बात है वो आपके बेटे अगर आप जाकर उनको सच बोलेंगे तो वो कि आपको गोल युदू को मालूम मैं कौन इसका बेटा है कौन इसका यह बंदू को थोड़ी मालूम है कि चल गई नहीं में ने मुझे सनी हो गई सैट आपका नम क्या है न मतलय मालूम है अंको शेर बबर शेर सरकस के शेर हैं आप? चाबुक पढ़ने पर सलाम मारने वाले अगर आप असली शेर है ना तो जाकर बोल दियो उस गिदर से के इस घर के बॉस आप है You are the whole and soul of this house जेक तो मिनोच चड़ा रहे हैं मैं चड़ा नी रहा हूं बलाज बलाज ए बलाज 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 क्यों चीज रहें इतनी गात को क्या बात है? सरह नहीं दे रहा है मैं आवाज दे रहा हूं जल्या क्या बात है? नदे नीजी करके बात कर भाद बलाज कर लिया हूं मैंने आप नहीं करूंगा अब एक शद भी उचे सुर्वे निकारा ना तो खड़े खड़े ख़र से बाहर निकाल दूंगा नशे में तो नहीं है आप था आज होश में आया हूं जब दगो खांदान, मर्तबा, रुदबा इसी की बात करता है इंसानों की कोई परवान नहीं है तुझको तुझको पता है तेरी वजह से राजू की जिंदगी बरबाद हो रही है साफ साफ के ये क्या बात है साफ साफ कहूं उर्मीला राजू से प्यार करती है उस से काम लीजिये राजू शर्मीला का पती है नए शर्मीला का पती कोई और है वो उसको धोका देकर भाग गया वो आत्मात्य करने जा रही थी राजू ने बचाया उसको और तेरे डर से वो उसको छूट मूट का पती बनाकर इस घर में लेकर आई है सचा ये है शर्मीला पता जी जो कह रहे हैं क्या वो सच है शर्मीला जी देख लिया अब फैसला मैं करूंगा मैं विश्वनात परताप सिंग इस घर का मालिक तेरा बाप मैं उर्मीला का हाथ राजू के हाथ में दूँगा उर्मीला ने जाओ आओ भीटे अरे मैं हुना आओ अरे मैं खड़ाओ आजा जा जान मेरे साथ राजू चल पेटे बार आप यह पुश यह यह आज आज छोड़ेंगे नी कमाल आज गुदादाजी आप आगे चली मैं पीछ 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 आता हूं आजा तू आना हाँ यह बिलकुल क्यों चला रहे हैं इतनी रात को क्यों मुझे खाना खाना है मुझे खाना खाना है खाना खाना है इससर नी वह मुझे बात करनी है क्या बात करनी है शादी सहरा मेरे बाल भूत लंबे हो गए बाल कहां से लंबे हो गए आजसा मांखा पीट लिया देख रहे किसने नी वह चला गए आप आपीस आगे आप ऐसे करता है जो क्या हो गया आपको नी वह मुझे अज सकी पुरूमीला की शादी तरह करने से पहले एक पर उसकी राय पुछली होती तो बेहतर था मैंने अपना फैसला सुनाया है, आपकी राय नहीं मागी। किसके रिष्ते की बात हो रही है? तुम्हारे और इंदर के रिष्ते की बात। ध्यान से सुन लो बेटी. तुम्हारी हाँ या ना से मेरा फैसला नहीं बदल सकता। ना करने का तो सुवाली नहीं है दैड़ी आपने अपनी बेटी की जिंदकी का फैसली सोच समझकर है कि होका उसमें क्या भूराइगाए मंगर ने, अच्छाय तो तुम में भी नहीं है उसके पास घर है, दौलत है, इजट है, और सबसे बड़ी चीज उसके पास खांदान है नाइव बात सम्झे नी है मेरा मतलब है कि अरमील मिल नहीं है अपस में मेल तो तुम्हारा और शरमील अभी नहीं है आज के बाद तुम इस घर में दखल नहीं दोगे यह तुमारे घर का नहीं मेरे देल का ममलाय पुट्थे यह का गई साली तिस मैं स्पाई तिस मैं स्मरे जस्ता निकाई दादाजी यह बटा यह पुतला देखरें पिछे पुतला यह पुतला है ना दादाजी इसको अटाई और खुद खड़े हो जाई ना कम से कम चिडिया और को डराने के काम आएंगे आप वैसे तो आपसे को ड़ता नहीं है इज़त से बात कर इज़त देने का मौका कहा थिया आपने मैं तो सोचता था कि आप घर के बड़े बुड़े हैं मगर आप तो सिर्फ बुड़े निकले बड़े तो आप भई नहीं आप तु मुझे ललकार रहा है ललकार नहीं रहा हूँ मैं आपको दुदकार रहा हूँ क्या बोला आप समझने के कोशिच किज़े ना दादाजी अरे आपसे तो कुछ होता ही नहीं है अच्छा अब देख मैं क्या करता हूँ नहीं कुछ करने की जरौत अरे तु देख मैं क्या करता हूँ यू कैनाट यू कैनाट यू कैनाट यू कैनाट अरे नहीं मैं कुछ कर नहीं सकता अरे मैं बुड़ा हो गया हूँ एक लड़का और एक लड़की आफस में बहुत प्यार करते थे एक दिन लड़के ने देखा कि कोई और लड़की खुदकुशी करने जा रही है लड़के ने उसे बचाया उसे खुदकुशी का कारण पूछा उसने कहा मैं जिस लड़के से प्यार करती हूं उसने मुझे धोका दिया मैं घर वालों को मुझ दिखाने के लाइक नहीं रही उसे द्या आगी उसका नखली पदी बनकर उसके घर गया मगर इत्थिफाक देखो यह घर उसी लड़की का निकला जिससे वो खुद प्यार करता था यह लड़की उस लड़की की बड़ी बहन निकली दादा जी यह कहाने कुछ सुनी सुनाई से लगती है सुनी सुनाई से नहीं देखी दिखाई से लगती है क्योंकि वो लड़का मैं हूँ, वो प्यार तुम हूँ और वो लड़की तुमारी बेन शर्मिला हूँ हाँ बिटी, ये सच है, ये विचारा तो सिर्फ मदद करने आया हूँ राचु, अर्या शरम करो, मैं सामने खड़ा हूँ दादाजी, डॉन्ट पुट में इंटो फॉर्मेल्टीज नौ, इतने दिरों के बातों करने लग रहा हूँ तो क्या मुझे शर्माया नहीं? देखे दादाजी, पोस्टमान का का मोता है, चिठी दे और जाए अपना मैं पोस्टमान हूँ, तो मैं चिठी ले जा रहा हूँ अरे, मैंने, ऐसा मत किजिए ला दादाजी ठीक है, मैं मुपिरा लेता हूँ, क्या बेशर्मी है यार राचु, हो गया? मैंने हो रहा है अब क्या मुसीबत? यह लड़की जवान हो गई हर कोई चाहता है इसे हर कोई चाहता है इसे दिल वालों की जान हो गई दिल वालों की जान हो गई ये लरका जवान हो गया हसीनों की जान हो गया हर कोई चाहता है इसे हुसन वालों की जान हो गया हर कोई चाहता है इसे हुसन वालों की जान हो गया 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 तेरे गालों के रंगों को निखार दू सुल्फे उल्ची है आजा मैं सवार दू तेरे गालों के रगों को निखार दू सुलफे उल्ची है आजा मैं सवार दू जिल्दगी मेरी बाहु मैं गुजार दू दिल ये कहता है यारा तुछे त्यार दू अला गालू लबो से तुझे तु तु मेरी जुबान हो गई तू तो मेरी जुबान हो गई ये लड़की जवान हो गई दिल वालों की जान हो गई खोड़ी मस्ती है थोड़ा सा सुरूर है मेरा इसमें न कोई भी पुसूर है खोड़ी मस्ती है थोड़ा सा सुरूर है मेरा इसमें न कोई भी पुसूर है इश्क में दिल दिवाना मेरा जूर है तेरा भी कुछ इरादा तो सरूर है तेरी बाटों से अब डर लगे तेरी बाटों से अब डर लगे तू जरा बेहिमान हो गया ये नरका जवान हो गया खुस्नवालों की शान हो गया ये लड़की जवान हो गयी दिलवालों की शान हो गयी हर कोई जाता है से हर कोई जाता है से तुम्हारी ये ओकार तुम्हारा इंट्रडक्शन लेगा है हम राजय का दोस्ता किदर हो गया जान्नुम्हें तुम दो कोड़ी का आदमी अपने मालिक के लिए ऐसा बोलता है ठैरो इसको बोलते तुम्हें नगरी से निकलवाते तो भी और मैं तुम्हें इस दुन्या से ही निकाल देता हूँ अब गोपाल अब तुम्हें यहां क्यों आगया और तुम्हें बना किया ता ला हरे पागल बता बिल्को यार चुटूंदर तू सामने आप सामने क्यों गोली खाने को आज तू बचेगा नहीं अरे से सुर्जी यह मेरा दोस्त है गोपाल हम लोग न्यूजिलेंड में एक गोपाल गोपाल क्या हुआ बेटा कोली की आवास कोली कैसे चली यह देखिये एक तो पहले से था एक और आगया यह दोस्त है इसका अब यह दोनों मिलकर यहां पाव भजिया इडली वड़ा बनाएंगे और इस हवेली को कैंटीन बना देंगे जो गाओं वाले इस हवेली टाओं पहुए्ट जा के आवया इसकी बेती से शाधी करता रहां नहीं हो बाद में बताऊंगा आमें तुछे पहले दादी सबता आता हुए यह यह मीरे सासु जी हमेशा एसी ही गलिया करते रहता है आप तुछे भावी से मिला तो थिलिक भावी कुन नहीं जानता हूं ह एड़ बन गया बाहर निकला खाना खाया डांस किया जेट लग हो गया इसको तब्याद खराब है जेट लग हो गया मैं इसको अंदर ले आता हूं और तीक करता हूं अंदर अंदर चल तू मेरे साथ अंदर पबत्ता ने कौन है इनकी दोस्त है तुम जानती हो उसे की तरह से अच्छा खाना बौत अच्छा बनाए पसंद आया तुझे 1 तरह तन उब किसने बना है किसने हमने बनाया बस आपको खाना पसंद आ जाए हम दोनुं के մायनत सफल हो जाए आप लोगों ने खाना बहुत अच्छा बनाया, मैं बहुत खुश हूँ, ये दोनों बांट लेना अरी ये क्या कर रहे हो, ये हमारा दामाद है ये टिप मैंने दामाद को नहीं, अच्छा खाना बनाने वाले खानसामा को दिये आच्छा खाना तो मोगल होटल काऊं सामा भी बनाता है तो डामाद बना कर घर ले आउं दोने सौ रुपे टिप दिये खाना तो कह ले कब शुदरेगा ये बड़े उसाला काँ शुदरेगा नमक हराम और क्या मैंने खुड नमक डाला यार पहले मालूम होता न तो साथ किलो जमक डालता इसके घर में तो इंकम डेक्शी रेड होनी ची है अब लोग उत्र जाए कबरे की तलाशी दीजिए वाँ जितने जवराद में उनको लेकराए चलो अच्छा आप लोग इतर जाए गोड़ा के तबेले में गोड़ों का नाप लेलो उसका नसरे देखो सारे रिपोर्ट बनाए चलिए लेकिन है कौन आप हाम इनकम टैक्स आप गले का चितना अस्मान है चैन छोन कान का नाक का उंगली का सारे निकाल के दरगदो गड़ी भी निकाल के रगदो एक क्या हो रहा यह कौन हो तुम लोग है कौन हो तुम लोग सदार सिंह आलूवालिया इनकम टैक्स कमिश्टर समझे नीचे के सुर में बात करो मैं त लगाओंगे ठीक है अच्छा गोड़ा घास खाता है और घास खेतों में उगता है खेत कहां से लिए तुमने खेत खांदानी है खांदानी है तो यह चेंड नहीं तो गोली चला दूआ ओया अलू अलू वालिया और तू यह क्या कर रहा यार इस आदमी ने बहुत माल चुब अधर माने के दमकी दे रहा है यह दोनों कभार है इसको तो आद मैं जेल बेच के रहूंगा यार यह मेरी ससुर जी है और नहीं है आप दामाजी के दोस्त हैं प्लीस बैच जाईए ना चायवाई फीजी अरे दादी जी उसकी कोई ज़रूत नहीं है मेरा दोस्त है आलू आलू तु यहां यहां से यार यह पहले मुझ पर चिड़ते यह मुझ पर और भड़कने लगेंगे हैं चिड़ते हैं मैं इसको एक शर्त पर छोड़ूँगा अगर यह राजू थे माफी मांग ले आलू चुपकार तो ओ माफी ना भी मांगे ना दमाद कहके एक बार कले लगाले तो मैं ठांडा हो जाओंगा पिट्टा बल्राज सोच क्या रहे हो तामाद बोलतो हो ना कले लगा लो सोचे मत कह दीजी ना प्लीज हम बहुत अक्रेस मैं मैं सारी अक्र निकाल दूंगा आलू तु ज़्यादा बोल रहा है तो पकार यार बोल ने आज मोंका मिला है ने तो हमें ज आँखे निकालके देराता रहता हैników को तerson मैं अंतने प्यार से खाना बनाया है इसे खां जांडो हो किया दिया आपत expired ॰खाता आया है वाम बाए जिलादी। मताज भी ने ज़र से थोड़ा जोग किया मैंने, जाता ना मैं चोड़ो चोड़ो जीत अक्रार छोड़ो तुम दिलों को महबत से जोड़ो तुने मुझे देखा है तुने मुझे जाना है मेरी बंदूग का लोहा विमाना है किस महदमिया ठेर जो मेरे आगे मेरे आगे आना नहीं मुझे टकराना नहीं तेरे घर रहता है टीता है खाता है उपर से तेरी बैंट बजाता है कजगज नाच ये तुझे को नचाता है ऐसे रूठो ना तुम मान जाओ आके इनको खले से लगाओ और ऐसे रूठो ना तुम मान जाओ आके इनको खले से लगाओ ताओ दिलाएगा मुझे को जलाएगा सोए शेर को घर तु जगाएगा गीदर बाद में बड़ पचताएगा कितना करेगा छल आज नहीं तो कल घोड़ी मगाएगा सहरा सजाएगा भोपु बजाएगा नाजेगा गाएगा अपना दमादू तु मुझे को बनाएगा तुने मुझे गीदर कहके पुकारा है थपड तुने मेरे गाल पे मारा है कब रुजवान को तुने ललकारा है तुझको बचाने यहाँ कोई न आएगा मौत के खाट मैं तुझको उतारूँगा आज तुझे पे मौत ही मारूँगा मुखी खाएगा बच नहीं पाएगा देखो बंदुक यूना चलाओ तुमसे तम यूना अपनों बेठाओ देखो बंदुक यूना चलाओ तुमसे तम यूना अपनों बेठाओ आरे जोना हुआ वो करके दिखाएगा अपनी बेटी को विद्वा बनाएगा तु उसका सिंधूर मिटाएगा मातम अबने गर में मनाएगा सपने में भी डराता है इतना पसीना निकाल दिया है अपने बेटे का मूव बदपन में फेविकोल दुरुआ था क्यों उनका स्कीन जम किया है उनके तहरे पर गुसे के अलाब को एक्सपेशन नहीं है तो ऐसा लगता है जैसे यह पहला मोगाम जो जिंदेगी में कभी खोश जीत की बात तो तब होती ही जब लड़ाई होती है यहां तो आमना सामना ही नहीं हो रहा है अच्छा गोड़ा चला सकते हो आपके अपने दामा से तांग है तलवाओगे हर साल हमारे गाव में चैरियोट रेस होती है और पिछले तीन साह से बलाज के दुश्मन पृत्वी ख्रस की गोड़े जीत रहे हों बलाज की घोड़े हार रहे हैं अगर तो यह जीत जाये तो समझ चैना मुगंबो खुश़् हुआ अगर यह बातर आधा जी तो समझ ली जिए के मुगंबो खुश्श हो गया का रहाई सासुर जी का घोड़ा यह रहा यह घोड़ा साला अला ससूर जी का घुड़ा भी ससूर बेलगा में न वो कबू में आता है न ये इसकी आइसी की ताइसी कर गया मेरा अंदर तुम्हें देखा एक हाँ ओ देखा है इधरी गया है लेकिन तुम चले जाओ क्योंकि वह घुड़ा तुम्हें मिलेगा नहीं कि में देखानीं बात करता है ना आपका राज है छुक्रिया वहिया आप लोगे ने मेरा गोड़ा बगड़ लिया वह ना पता नहीं साला कहा भागता फिर सा तो अम यह गोड़ा नहीं ले जा सकते हैं क्योंकि हमारे फार्म पर आने के बाद गोड़ा तो क्या इंसान भी बचकर वापस नहीं जा सकता मैं तो जाओंगा और अच्छा बेटे इस बत्तमीज लड़के को भी घोड़ों के साथ बांदो अरे ऐसा मत करो यार बगर पीटे घोड़ा दे दो ना यार घोड़ा मांगता है घोड़ा चाहिए कि यह क्या हो रहा है सासुर जी यह लोग हमारा घोड़ा ने लोटा रहे इनके फार्म पर मेरा घोड़ा लाने की हिम्मत कैसे हुई तुमारी जी मैंने लाया वो गोड़ा मुझे गिरा दिया और खुद भाग कर यारा खुड सवारी नहीं आती तो घोड़े पर बैटने की ज जीत लेते हो तो अपने गोड़ा इज़त के साथ वापस ले जा सकते हो और दूसरी इस लड़के ने जो मुझसे बत्तमीदी की है उसकी माफी तुम्हें मुझसे मांगनी होगा जबान को लगाम दो अगर तुमने अंकल की शान में जरासी भी गुस्ताखी की तो मुझसे पुरा कोई नहीं होगा तुम्हें अपनी जीत पर बहुत खमंड है ना तुम्हारा एक हमन में चूर चूर कर दूंगा और इस बार चारियो ड्रेस जीत कर ये खोड़ा मैं अंकल को प्रज़न करूंगा शाबबाश बेटा देखा इसे कहते हैं खांदानी खून जो अच्छार पापा की नजरों से बच्के आना पड़ता है नहीं तो गोली मारते ते यारी तुम्हारा बाप है कि पिछले जनम का पाप है क्या क्या का तुम्हारा वाइज जबी मैं उनकी तारीफ करना चाता हूं यह ऐसी बाते क्यों नहीं करती है अब तो अब विला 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 लो यह खोड़े के तब हैं गदा कहां से आगे जेनो इसको अभी और मिला और मिला आगे भी कुछ बोलेगा वह मैं मैं मंगनी से पहले तुम्हें यह फूल देकर किस करना चाहता हूं यह बत्ती चली गई इसको भी जाना था यह कब आएग जाने के बाग लेकिन यह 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 कौंड बोला मैं बोली किल थी आवास को क्या हुआ वह कल रात को इंफेक्शन हो गयता ना दले मैं आई डेंट माइं मुझे क्या करना मुझे तुम्हारे सिर्फ होंटू का किस करना है पर जाकर ठीक से मूह थोकर आना इस उन्धर करान मैं बोलती हूं ऐसा करना okay सीधा जा राइट में थोड़ा सा okay okay I'm following you अभी लेफ थोड़ा बास alright अब बस अभी गिर जा गिर गया very good अभी मूधो ले उसी पानी से मूधो ले शाबाश okay very good अभी उटना निया हाँ अभी गुटनों के बाल आज जाना अगर मेरा किस करना है तो alright alright no अब बन कर ले चला कया जा अब बिला अचलते चलो बादे अचलते चलो बाएब बास थोड़ा सा राइट में okay थोड़ा सा लेफ okay अब उड़ी उप़र अब बस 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 अब तुम में अब मेरे होटो में सिर्फ दो इंच का फासला रह गया है you mean it I mean it and just go ahead please now yes baby yes let me kiss ah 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 जालिक तुमारे होटो में इंफेक्शिर हो गया इतने बोड़े बोड़े oh oh don't ask the question go ahead okay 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 yes hmm yes koda oh stupid damn it damn it you hihet इतरा क्या है रात के अंदरे में घोड़ी और गोणियों का चुमा ले रहा है यार मैं तो और मिला के चुमा लेना आया था और लेली अ गोडी का मैंने इससे पहले कभी किया नहीं है यार मुझे आता नहीं अरे बेवकूफ, चुम्मा लेना एक आठ है, कला है मैं तुझे शिखाता हूँ, उर्मिला, यहाँ पहले लड़के का हाथ पकड़ा, नहीं तुम नहीं, मैं पकड़ा हूँ पहले लड़के का हाथ पकड़ा, उससे आप भी जरब किशिए, फिर उससे टन करो, और उसका चुम्मा लेलो, यूूूू। Fantastic! So, it's so simple, मैंने सीख लिया, मैंने सीख लिया, पर इसीख लिया, तुने मेरी होने वाली बीवी का चुम्मा ले लिया, और हाँ तुम्हारी हिम्मत कैसे वे मेरे बेटे का मजाक उड़ाने की? तुने बताया नहीं क्या हुआ? आपने बताया था, कि रात को मैंने उर्मिला के दोके में घोले का चुम्मा ले लिया, तो मैंने इसे समझाया कि अपनी होने वाली पत्नी का चुम्मा लेना एक कला है, का अट है पर चुम्मा ले लिया आरे ओ, बेवक्त की औलाद क्यूं चिलाचिला के सारे खर को सरपे उठा रहा है, क्या हुआँ ठीक है फिर मैंने का मुझे याट ने आता बतलाओ तो तो ने क्या बोला इसको तो मैंने इस तरह से उरमीला का हाथ पकड़ा उसे अपनी तरफ की चाओ ऐसे चंद क्या कर जा इस तरह ने लिए पर चुम्माव ले लिया देख थे क्यों मारते के निया को राजू बेटे एक मिमीट ये समझ लें कि तुम्हेरा बेटा है मैं क्यों समझ ने में क्या प्रॉबलम है आजा इस तरफ आजा अजा खड़े रो में गधे जाना उदर अब बताओ कल रात क्या हुआ कल रात को मैंने उडुबिला के धुके में घोड़े का चुमा ले लिया कणर तो क्या हुआ मैंने कहा कि अपने अपने घुने वाली पत्नी कर चुमा लेना यह याए कले है इछी LOU तो तुम्हें क्या गाए मने जाब कि मुझे यह यह आठी आ त़ पारी लेस पा,टाट allies, क्या वाण्ष क्या हूआ मैं कुछ सोच रहा हूं आप सोचते ही मुझे आज मानूं पड़ा है आज मैं बहुत टेंशन नहीं हूं मुझे लगता है राजु पत्ती तो है शर्मिला का मगर उसका उर्मिला के साथ चक्कर है तो क्या तेरी शादी उर्मिला से हो रही है तो शादी के बाद भी राजु के साथ चक्कर चले तो अपने को क्या अपने को ठागूर सहाब की दॉलर से मतलब है डैड हे भगवन हे साथ हो जाए तो उस राजु को तुठी करूंगा मैं वार जब लर्का हो कमारा मारा इउझा हो मारा इड़ Oke Valdara विजले का अन्युक्त Premium सिणी सभी को तुठी किनो ईधर होrabi अब भो किर से इस दूका लठायो love के जब लड़की हो कमारी भिरती हो मारी मारी खिरती हो मारी मारी तक दक डोले उसका होले बोले धर कमिसागी यह कुड़ी ले इनी एज़ी अरे एहो कुड़ी लेनी ये जी एहो कुड़ी लेनी ये तेरा प्यार बड़ा तरपाए ये दर्ग सहाला जाए क्या हाल यह बेकावी का मेरी जान का ना जाए बेदर्द जहां से तरके मर जाएंगे आहें भरके चल जाने तमन ना देखे हम एक दो जेपे मर के देखते ही तुझे मैंने यही पुकारा एहो कुड़ी लेनी ये जी एहो कुड़ी लेनी ये आरे एहो कुणि लेनी ये जिए एकुणि लेनी ये जब लर्का हो कमारा किर्दा हो मारा मारा आरे भाक दोले उसका होले पोले दिल आमारा एहो मुण्डा लेरा है जी एहो मुण्डा लेरा है एहो मुण्डा लेरा है जी एहो मुण्डा लेरा है बीवार खरी करती है क्या क्या चाले चलती है जब दो आशिक मिलते है सारी दुनिया जलती है परवाहन कर तू इल की जो करते है को ने दे इनका तो हाम है जलना इन जल-जल के बद ने दे जो लिना है तू मुझे मैंने किया इशादा एहु मुणर लेना है जी एहु मुणर लेना है अरे जब लड़की हो कमारी धिरती हो मारी मारी धक धक दोले पुष्का होले बोले धरक शाले एखो कुरी लेनिया जी एखो कुरी लेनिया एखो मुंत लेनिया एखो कि हम उन्दों लेना रहे है शुरू हो जाओ शुरू हो जाओ डड़ी आगे है पुर्मिला डोंट बिएव लागा स्टूपिड याँ त्राइड याँ त्राइड वाले होते कौन हो अरे आफ्टर और योर में साली याँ यह क्या हो रहा है जैड़ी आप इसे समझा दीजे प्रीज हमारे घर की मामले में दख्यल देने वाले होते को ने सासूर जी मैं तो इसे क्या रहा है दो बोलो बैटी डैड़ी मैं कह रही थी कि शर्मिला ने इंसे शादी करके पूरे गाउं के सामने आपका सर चुका दिया ह पर अब मैं पूरे गाउं के साथ अपका सर उचा करना चाहती है और जब इंदर का घोड़ा रेस जीतेगा तो पूरे गाउं में आपका कितना सम्मान होगा और तब जाके मैं इंदर से सगाई करूँ देखा ये है मेरी बेटी अपने बाप की इज़त का कितना ख्याल रखती है सरसूर जी गोड़े की रेस में घदे को तोड़ा कर क्यों सगाई का खाब देख रहे हैं आप बहुत पच्छाएंगे आप खामोश अब तो सगाई रेस के बाद ही होगी हर साल की तरह इस साल भी आप सब का स्वागत है पिश्ने दो साल से मेरा गोड़ा जीतता आया है और मैं जानता हूँ कि इस साल भी मेरा ही गोड़ा जीतेगा इसका फैसला तो रेस के बाद ही होगा ठागुर्शाब क्योंकि इस साल पहली बार मेरा बेटा इस रेस में हिसा ले रहा है अपने ही बच्चा है आप सामने देखिए सामने देखिए चैनल आज़े चैनल आज़ब क्योंने है को हाँ यहाँ कि अवाँ कुल कि अव। ही और में अव। ओर आप चून आप आप प्याँ को हाँ इंदर आइया यह। आगी कमआन एंदर आप समय। लवल वेल डान आपके मेरा बैका कम अ जैनू आजा आजकर आज आजकू यह तर देख शिर्टी बजा दिना उजे गरा दिया अब मेरी उर्मिला देशादी कर दो गिल्ग उर्मिला यह मैंने क्या यह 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 हॱु यह को मैंत प Tel anarch यह यह करे जुम यह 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 monkeys यहुड़ इस बुटे जदे जी कुम एड़ी प्रहे खवाद करो दे खाद है यह यह जब घर करो दो गजब इख तरहे लिए यह यह ऐार झाल इस बड़ी, यह प्लुव मते इड़ी अभन बेश पूर जब सबस्ति बड़ी एड़ी दे जब बस दो देड़ी जबे़ा इनव यह एड़ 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 एड एंब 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 से år सकता! सकता! समस्हीं सलनusto तर उन्द! नेह! पाराब! हाईए हाई! याँ! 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 हाहा! याँ! लुगे फिरई येप यह जी जी शाबाज बेटे मेरे गरेर लग्या यह तो कमाल हुए आज तुने ठाकور बर्राजशिंग का सर फकर से उचा कर दिया छार दिवारी के अंदर कीगे घलती को चार लोगों के सामने मानने में कोई हर्ज नहीं बेटे मैंने तुम्हारी और शरमीला की शादी को कभी नहीं माना और नहीं मैंने तुम्हें अपना दामाद माना लेकिन मैं गलत था लेकिन आज मैं सब के सामने घोशना करता हूँ कि अगले शनिवार को मैं राजू और शर्मीला की शादी धूम धाम से करूँगा आप सब लोगों को मेरा निमंत्रन है खुश रहो बेटे और चले ठाकुर साम लगे हाथ इंदर और उर्मिला के शादी के घूशना भी आप कर दीजे जो देश के मादान में सब के सामने गिर जाए ऐसे हारे हुए लड़के को मैं अपना दामाद नहीं बना सकता क्यों भाई राजू है तुम कहा करते थे ना मैं कब हसुँगा कब खुश होँगा यह देखो मैं कितना खुश लेकिन तुम्हारी हसी कहा गाइब हो गयी यह हसी क्या होती है नाम सुना-सुना सा लगता है तुम्हारा यही अंदास तो मुझे बहुत अच्छा लगता है चलो जल्दी तैयार हो जाओ बैटी अब जरा तू लगा दे मुझे बहुत सारे काम है चलो चलिए आईए आईए बैठी बैठी आप भी लगा चलो बच्छो तरह में भी हल्दी लगा जो उसको कितने प्यार से हल्दी लगारी देख रहे हैं आप शायद ये दुनिया की पहली नसीब ओली लड़की है जो अपने दुले को अपने बहन के लिए हल्दी लगा रही है राजू तो फिर मैं क्या करूँ मेरे तो कुछ समझ में नहीं है रहा और मुझसे तो कोई उमीद मत रख मैं दो उस बंदू की तरह हूँ जो फायर तो नहीं कर सकती सिर्फ फोटो की तरह दीवार पर लटक सकती है मगर ये जो कुछ हो रहा है ये तो होने नहीं रोगा मैं क्यों क्या करें गया एक आइडिया दूमा तुछको एक काम कर इसको लिए भाग जा क्या बात करतें गर्डा घेंगे जराज के निक्या तो अभाल हमारी साथ कभी गलत ने करेंगा धेंगी मारे जरूर शुनेंगा अब को बढ़रों का गभार जब सुनल लिया का मतलब शर्मिला तो लेप हलो यार शर्मिला शर्मिलास सथनली यह तुम क्या कर रही है तुम पगल हो गया चोड़ दीजे मुझे मर जाने दीजे मैं इसी लाएक हूँ अंजाने में मैं अपनी छोटी बेहन की खुशियां जीनने जा रही थी नहीं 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 तुम पगल हो गया है आरे मैंने जो कुछ किया तुम्हारी खुशी के लिए इस घर के इज़त के लिए और तुमों के बस सारी मैंने पर पानी पहर रही हो मैं कितनी बदनसीब हुना राजू यह मेरे बदनसीब ही है जो मुझे यह छोड़के चले गए अब इनके लॉट ने की भी कोई उवीद ने तस्वर दिखाना दरा शर्मीला मैंने जो कहीं देखा है शायद प्रत्विश सिंग के फाम पर यह उसी का बेटा है ओके एक जा खुस बुस हो रही है कर दो मिनट के अंदर अंदर तैयार होकर नीचे आजाओ मैं मानाने वाले है आप मेरी अमानत का ख्याल रखिए मैं इसकी अमानत को हर कीमत पर लेकर आऊँगा मैं मैं भी आता हूं साथ नहीं दाजची वार में बगर गुली की बंदूग का क्या का आप रहने दिए मैं बहुत घुसे में हूं यार तू आप अपना घुसा यही निगा लिए अरे तू मेरे बहुत तू सुन्दो यार तू राजू आप आपको तू मैंने पहले कहीं देखा है हाई उस दिन गोड़ा लेने आए था आज तूझे लेने आओ चल मेरे साथ मुझे हाँ कितनी शरम की बात है तू यहां आराम से बैठा हुआ है और वहां शरमील ने तुमारे प्यार में चनब रही है और उसकी खोक में तुमार मैं वहारे बारे में सब कुछ הजानता हूं आप कुछ नहीं जानते मैं शरमीला से बहुत प़र गजता है लेकिन शरमीला के बिटाजी और मेरे पिताज में दुषमनी है मैं शरमीला से शाथ जादी करना चाहता हूं इसी लिए लोगों नो मज यहाथ कैट करकर रका हां तो मेरी प्रब्लम सौलै चल निकल या ते क्या से निकलना रस्ता का है भाई दुले को बुलाइए लगन का समय निकला जा रहा है पिताजी दाजु को बुलाइए अंपो प्रेजा को बुलाइए अब क्या होगा खबरा मत बेटी मुझे अपने राजू पे भरोसा है, वो फेरे शुरू होने से पहले अजे को ले करा जाएगा को आज आ जा रहा है? आज आप मुझे रोक नहीं सकते पिताजी, मैं चाक के रहूँगा, और मैं ऐसे लजा करी रहूँगा उस दिन तु घोड़े के बच्चे को नहीं ले जा सका, थाकुर के बच्चे को क्या ले जाएगा इसे में ले जाऊँगा, ये मैं जानता हूं तुम नहीं जानते और ये तुम्हारे बारे के डट्टू मुझे रोकने की कोशिश करेंगे, और पिटेंगे साले, ये भी मैं जानता हूं तुम नहीं जानते और शर्मिला कल तक तुम्हारे घर की भवव बन जाएगी, ये भी मैं जानता हूं तुम नहीं जानते हां लेकिन एक बात है मैं सबको बिढ़ों को लेकिन तुम को नहीं मारूँगा क्योंकि तुम शर्मिला के होने वाले ससुर जी हो अच्छे ये बातों सिर्फ मैं ही जानता हूं तो तुम्हारा तो सवाल नहीं उड़ता चारा जाए निकाल यहां से पक्रास साले को भै ठाकूर साब दूले को जल्दी बुलाइए लगन का शू महुर्त बीता जा रहा है पिता जी बुलाइए न राजु को यहां खड़े-खड़े क्या करने है क्या मतलब मतलब यह कि तुम्हारी दोनों बेटियों को बेवकूफ बना कर वो भाग गया मेरा खला पकटने से गया, थाकूर साब यह सच्चा इह है यह बकता राजु तयार हो रहा है ऐसा कॉम सा शुंगार चल रहा है दुले मिया का गि अभी तक तयार नहीं हुए मैं तुम्हेक गोली मार दूंगा थाकूर साब गोली चलाने से पहले खुद देख तो आईये कि दुले मिया है भी या भाग गए बखवास का आप चुप रहे है जो अब खामोश को ख़ले हो उच्छा अपने घर वालों शादी किये बिन अपने पेट में बच्चा लिये घूम रही अपनी बड़ी बेटी से पूछ अपनी बड़ी बेहन से गैन और कपडों के साथ साथ आशिक को शेयर करने वाली तेरी तेरी चोटी बेटी से पूछ अपनी बड़ी बड़ी बेटी को गलत रास्ते पे ले जाने वाले तेरे बाप से पूछ जिसमान मर्यादा इजजत खांदान की तुब बात कर रहा था तेरे घरवालों ने तेरे घर में उसे दफना दिया अब गोली चलाओगे भी तु किस पर चलाओगे ठाकुर साथ बड़ी तु कर झालाओ कर तेरे भी बड़ प्रवप räु प्राटट उसे प्हाई एÃ, जड दो, भालाओगे! अफ उसे देरे उास्ते प्रस्आब हर उस्ते ऑमेशा वज़ी बाल Α कर दो, झालाओगे esses नाने प्र्वा प्रृण त in sound इंए बाजे वाल था। झाल ! ताई ! तूम झाल इंए ! जो ! ताई लुट ! बागलो ! हज मुदट ! अगर यह मुझसे अपने दोनों बेटियों को शादी करना भी चाहें तो मैं तो ना करूं ऐसे खांदान क्यों ठैक अरे सवावाल इनिक पैदा होता अरे आप सब लोग तो बड़े-बड़े खांदान से हैं ऐसे गरे खांदान का खाना खाने से अच्छा है किसे मरे हुए कि यहां खाना खाते हैं अरे इनकी कोई इज़त है क्या चलिए उठी है चलो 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 जिस खानदान पर आज तक किसी ने उंगली नहीं ट्राई थी आज उसी खानदान पर लोग ठूक कर चले गए आज 400 साल पुराने खानदान का वजूद हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो गया और खत्म हो जाएगा इस खानदान का एक एक आदमी आज तक मैंने ये बंदूग सिर्फ उठाई थी किसी पर चलाई नहीं थी लेकिन आज ये बंदूग चलेगी और सिर्फ लाशें गिरेंगी सिर्फ लाशें लोग आजए आशरवाद लो डादा जी अब खड़ा क्यों है उठा बंदूग गिरा डाल सबकी लाशें सारी जिन्दगी अपनी मान मर्यादा जूटी इजट की धौंस देता रहा और धौंस का नतीज़ा देखा ये तेरी अवलाद उसे प्यार नहीं करती डरती है और अगर तुने ये सारी जिन्दगी उठाने के बजा उनको प्यार दिया होता ना तो ये दिन देखना नसीब नहीं होता ये राजू शर्मिला का पती नहीं है उसका पती ये है अजै तेरे राजू तो उर्मिला से प्यार करता है तेरी ये बेटी जिन्दगी से तंग आकर खुदकुशी करने जा रही थी तादाजी बोलने दे बेटा जिंदेगी पहली बरतों तो बोलने का मुखा मिला है नहीं तादाजी अफ्षान तुझ जाता हूं मैं यहां से चला जाओंगा तो इनका गुस्टा भी ठंडा हो जाएगा और फिर मेरे यहां आने का मकसद भी तो पूरा हो गया है उसके अलावा मुझ जैसे अनाथ को कितने सारे रिष्टे एक साथ देखने मिल गए आपर तादा तादी मा एक अच्छा दोस्त और एक गुस्से वाला बाब भी मगर जाने से पहले में एक बात के दूँ आपको आप विश्वनात प्रताप सिंग है से याने के शेर बबबर शेर और शेर भी कौन सा वो जंगल वाला वो सलकस वाला नहीं कि अधर जब मैं गाव में आया तो गोली चलाई जब मैं गाव से जा रहा हूं तो गोली चला रहें अमारे खानदान के 400 साल के इतिहास में आज तक कोई लड़का अपनी होने वाली बीवी को छोड़कर नहीं भागा तो तूर मिला से शादी कि बेना कैसे भाग रहा है I like your style man, you're cool huh? You're quite good, okay? All right young man, let's have it Try and catch Yes Pool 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 और मिला और मिला हा झाल, भुपूपूपूğa बादा ची आ जाल, लुपूपूपूपूद हाँ हाँ हुपूपूपूपूपूपू हर मिला, हर मिला, हर मिला दो ध दो हमाई भाल लगशा बीड्यskत मेरे प्यार वाला कुल खेला हसीन तुँ जवान मैं दोताओं कुछ पे जान मैं कल शुरू करेगे चाहतों का सिलसिला मन चला हो मन चला हो मन चला जा दिवाने यूना मेरा दिन चला मन चला हो मन चला हो मन चला जा दिवाने यूना मेरा दिन चला नो ऐसे मेरा नाम ने तू सबर से तकाम ने रहने दे अभी जरा जरा सबाज लाओ और मिला है और मिला है और मिला है दिल मेरे प्यार वाला कुल के लाओ शोखिया तेरी आखों में मस्तिया तेरी सासों में खुश्बूओं की रवानी है मेरे खाबूं की रवानी है कैसा है अनारी ना बात मेरी माने देवजी को समधे न दर्द मेरा जाने सोश में नहीं हो गया है बागला